हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya Mishra में। गाइस देखिए, अब तक हमने तीन तरह के पापड़ बनाना बताए हैं, पापड़ और कचरियाँ, नमकीन। तो इनको हमने भून भून कर नहीं दिखाया है, तो आज हम वही भून कर दिखाने जा रहे हैं। तो ये देख सकते हैं, ये हमने टमाटर और चावल के आटे की जो कचरियाँ बनाई थी ये वो हैं, और ये चावल के कचरियाँ और ये हमारे आलू के पापड़। तो इनको सबको हम भून कर दिखाएंगे। तो ये देख लीजिए गाइस, हमने अपनी कढ़ाई में मस्टर्ड ऑयल डाल लिया है, या आप जो भी ऑयल खाते हो वो आप ऐड कर सकते हैं। तो देखिए इसको अच्छे से गर्म कर लेंगे। तो इसमें देखिए हमने एक कचरी डाल कर देखी है, तो ये अभी हमारा ऑयल नहीं हुआ है। ऑयल को अच्छे से अच्छे से गर्म होना है। जब ऑयल जितना अच्छे से गर्म होगा कचरियाँ उतनी अच्छे से फूल कराएंगी। तो ये देखिए दोबारा हमने डाल कर दिखाया है, तो ये हमारा ऑयल हो चुका है। ये देखिए फूल का कचरी तुरंत ऊपर आ गई है। तो इसी तरह से अब हो चुका है, तो इसको निकाल कर साइड में रख लेंगे और इसी तरह से अब हम इसे भूनते हुए अच्छे से बना लेंगे। तो ये देखिए इसको हटा दिया जो पहले डाली थी, और ये हम भुनने के लिए डाल दिए हैं। ये देखिए कितने अच्छे से फूल फूल कर अच्छे से कचरियाँ बन कर आ रही हैं। तो ये देख सकते हैं बहुत टेस्टी लगती खाने में। बच्चे बिल्कुल इनके आगे आलू के लच्छे मतलब जो आते हैं और जो बच्चों के खाने वाले क्रैक्स वगैरह आते हैं वो सब बच्चे भूल जाएंगे खाना, अगर आप ये इस तरह से बना करके देंगे। तो ये देखिए इस तरह से बन करके टेस्टी आलू की कचरी। ये देखिए अब ये हमने डाला हुआ है अपना टमाटर और चावल के आटे वाली कचरी। तो इनको हम देखिए भून रहे हैं। ये हल्का सा रेड लेकर के आएंगी और थोड़ा सा चावल की कचरी से हार्ड होंगी। वो चावल की कचरी थोड़ा सा सॉफ्ट होती हैं, ये थोड़ा सा हार्ड हो जाती हैं, मगर ये भी बहुत क्रंची बहुत यम्मी लगती हैं खाने में, क्योंकि इनमें टमाटर का फ्लेवर आता है। ये देख सकते हैं गाइस, इनको भी हमने फ्राई कर लिया। ये आपको इतनी रेड लग रही है क्यों? वो इसलिए क्योंकि हमने ये टमाटर से बनाया हुआ है। तो ये देखिए अब हम अपना भूनेंगे पापड़। पापड़ को बिल्कुल धीमी फ्लेम पर ही भूनना है, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पर भूनेंगे तो ये रेड रेड हो जाएंगे। और ज़्यादातर करके ये टॉम की सहायता से आप भूनें, क्योंकि का पापड़ जो होता है हल्का होता है, बहुत जल्दी भुन जाता है, तो टॉम की सहायता से पकड़ने में आसानी होती है। तो ये देखिए गाइस हमने सारा का सारा भून के रख रखा है। देख सकते हैं चावल की कचरी बहुत बेस्ट होती है बच्चों को खाने के लिए, बहुत यम्मी। और आलू के पापड़ तो होते ही हैं अच्छे से। तो ये देख सकते हैं सारी किनारी नमकीन भुन के तैयार है। तो चलिए देखते हैं। बस केवल गाइस इतना ही करना होता है कि ये थोड़ा सा चावल और टमाटर की वजह से रेड ज़्यादा हो जाती है भुनने में, और वाइट कम निकल के आती हैं। देखिए, अभी हम चावल की कचरी एक और तरीके से लाने वाले हैं। बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी तो आप उसे भी देखिएगा, मगर अभी नहीं लाने वाले हैं। तो ये देखिए, इनका क्रंच देख सकते हैं कि एक बार में ही हमने दबाया और ये चूरा बन गया। तो इतना टेस्टी लगता है खाने में ना। और ये देखिए, अब हम चावल की अपनी कचरी दिखाएँगे आपको। ये भी हमारी चूरा बन करके तैयार हो जाएँगी। देखिएगा, ये देख सकते हैं, एकदम से चूरा बन जाता है। तो ये देख सकते हैं गाइस, चूरा बनकर तैयार है। और अब हम अपनी टमाटर और चावल के आटे की भी कचरियाँ देख लेते हैं, उनको भी हम तोड़ कर देखते हैं। तो ये भी करीब करीब हमारी चूरा बन करके बिल्कुल, ये देखिए, इस तरह से चूरा बन जाती हैं। तो खाने में फ़िलहाल सभी अच्छी हैं, बहुत टेस्टी हैं, ठीक है। लेकिन बस फ़र्क इतना ही है कि चावल के आटे की जो कचरी होती है वो थोड़ा सा हार्ड होती है और चावल की जो कचरियाँ होती हैं वो अच्छी होती हैं। तो आज की हमारी ये रेसिपी अगर आप लोगों को पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। और भी जो भी पापड़ हम बनाएँगे घर में, हम आप लोगों के लिए ऐसे लाते रहेंगे। तो आप लोग प्लीज़ अपने कमेंट में बताइएगा कि हम आप लोगों के लिए कौन-कौन सी रेसिपीज़ ला सकते हैं या आप लोगों को कौन-कौन सी रेसिपी चाहिए। तो देख सकते हैं गाइस, ये बहुत अच्छा स्नैक है। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। बाय।